हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सारिका और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SARIKA WORLD. आज मैं फिर से हाजिर हूं आपके सामने टू नई रेसिपी लेकर जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है हमारे बच्चों के लिए और उनके लिए बहुत ही हेल्दी होगी। तो आज हम बनाने वाले हैं crispy bhindy विद पराठा और स्टफ moong dal cheela. और जिन लोगों ने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है उसके लिए मैंने लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर उस वीडियो को भी ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो की है तीन सीरीज़ और जिसमें है टू टू रेसिपीज़। तो चलिए आज हम अपनी नई रेसिपी जो है उसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
Moong dal cheela बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप मूंग दाल, जिसे आप ओवरनाइट भिगो के रखें या फिर चार से पाँच घंटे। और फिर हम इसको थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेंगे और स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। सबसे पहले डालेंगे Salt, या आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और फिर यहाँ पर डाल रहे हैं हम Red Chilli Powder आधा स्पून, वन फोर्थ स्पून डालेंगे गरम मसाला और वन फोर्थ स्पून भुना पिसा जीरा, हाफ स्पून हम चाट मसाला भी डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और फिर हम डाल रहे हैं यहाँ पर धनिया जो हमने बारीक बारीक काट के रखा है। और फिर इसको आप अच्छे से मिक्स करिए। अगर ये बैटर आपको थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करें और इसे फिर से मिक्स करें। और यहाँ पर मैं ऐड करूँगी वन फोर्थ स्पून खाने का सोडा, जिससे हमारे जो चीले हैं वो बनेंगे बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया। इसे फिर से मिक्स करें और पाँच से दस मिनट के लिए इसे ढक के रख दें। अब हम बनाएंगे इसकी स्टफिंग। इसके लिए लेंगे हंड्रेड ग्राम ग्रेटेड पनीर और आधा स्पून लगभग लेंगे हम Grated Ginger, एक से दो लेंगे हरी मिर्च बारीक काट लेंगे, वन कैप्सिकम, वन कैरेट और वन अनियन। इसे बनाने के लिए अब हमने रखा है यहाँ पर पैन, और जब ये गर्म हो जाएगा तो डालें इसमें दो चम्मच ऑयल। और ऑयल जब ये गर्म हो जाएगा तो हम डालेंगे यहाँ पर वन स्पून जीरा। और जीरा जब ये अच्छे से भुन जाए, थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाए इसमें, तब ऐड करेंगे हम यहाँ पर जो हमने चॉप करके रखी है अनियन, वो हम इसमें डाल देंगे। और अनियन डालने के बाद इसको हमें लगभग एक मिनट के लिए भूनना है। इसे आप अच्छे से हिलाते हुए इस तरह से भूनें। जब अनियन भुन जाएगी अच्छे से, फिर आप ऐड करें इसमें आधा चम्मच Grated Ginger और थोड़ी सी ग्रीन चिलीज। अगर आपके बच्चों को ग्रीन चिलीज पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं।
जब ये अच्छे से भुन जाए इसके बाद हम ऐड करेंगे कैप्सिकम और ग्रेटेड कैरेट। ये बहुत ही हेल्दी होगा आपके बच्चों के लिए। बच्चे वैसे तो वेजिटेबल्स खाते नहीं हैं, लेकिन इस तरह से आप खिलाएंगे तो उन्हें ज़रूर पसंद आएगा। इसे थोड़ा सा भूनने के बाद वन फोर्थ स्पून हम ऐड करेंगे यहाँ पर ब्लैक पेपर, और सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करें। ये डालने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स करें और फिर से वन मिनट के लिए इसे भूनें। और जब ये अच्छे से भुन जाए फिर हम यहाँ पर ऐड करेंगे इसमें ग्रेटेड पनीर। ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर लग रहा है इस समय। और बच्चों को कलरफुल चीज़ें तो वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद होती है, और ये सुंदर लगने के साथ साथ खाने में भी बहुत ही हेल्दी होगा हमारे बच्चों के लिए। तो ये आप ज़रूर ट्राई करें, अपने बच्चों को बनाकर ज़रूर खिलाएं। ये देखिए ये मूंग दाल चीले की स्टफिंग एकदम से रेडी हो गई है। अब बस हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। जब ठंडा हो जाएगा ये तो हम रखेंगे एक तवा और उस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएं और एक बड़ा चम्मच इस पे डालें मूंग दाल बैटर और इसे इस तरह से थोड़ा सा फैला दें। इसे आप थोड़ा छोटा साइज में भी बना सकते हैं, क्योंकि बच्चों को थोड़ा छोटा साइज में बनी हुई चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं, तो इसका साइज आप थोड़ा छोटा भी रख सकते हैं। फिर आप इसके किनारों पे डालें थोड़ा सा ऑयल, कुछ ऑयल आप थोड़ा सा बीच में भी डाल दें। अब हमें वेट करना है जब तक ये एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगा। और जब ये चीला एक साइड से अच्छे से सिक जाए तब हम इसको, ये देखिए ये अच्छे से सिक गया है, अब इसको पलट देंगे और थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करते हुए इसको सेकेंगे। और जब ये दोनों साइड से अच्छे से सिक जाएगा इसके बाद हम जो हमने स्टफिंग तैयार करी थी वो इसके अंदर डालेंगे। ये देखिए ऊपर इस तरह से इसको फैला दें। ये आप जितना रखना चाहें स्टफिंग उतनी आप रख सकते हैं। और बस इसको फोल्ड कर दें इस तरह से। ये मूंग dal Cheela एकदम रेडी हो गया है।
Crispy bhindi बनाने के लिए यहाँ हम लेंगे दो सौ पचास ग्राम भिंडी और एक लेंगे medium size onion, half spoon grated ginger और वन टेबल स्पून ऑयल। यहाँ मैं ले रही हूँ आधा कप बेसन, जिसे हम ज़रूरत के हिसाब से यूज़ करेंगे, और एक लेमन। और कुछ लेंगे हम मसाले जैसे जीरा, लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर और अमचूर पाउडर और टू ग्रीन चिलीज। और अब हम भिंडी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम भिंडी को अच्छे से धो लेंगे और उसे एक टॉवल पर डाल के उसे अच्छे से पोंछेंगे, जिससे कि उसके अंदर जितना भी पानी है वो अच्छे से सूख जाए। ये देखिए, इस तरह से आपको भिंडी को कट कर लेना है और फिर हम इसको डालेंगे एक प्लेट के अंदर। ये देखिए, इस तरह से आपको प्लेट में डालना है इसको। इसको थोड़ा फैलाते हुए डालें। और अब इसके ऊपर डालेंगे हम मसाले। एक चम्मच मैं यहाँ डाल रही हूँ Red Chilli Powder और फिर हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। उसे इसी तरह से स्प्रिंकल करते हुए डालें, जिससे कि ये सभी भिंडियों के ऊपर से अच्छे से लग जाए। और फिर हम यहाँ डाल रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच डालेंगे नमक, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करें। और यहाँ मैं डालूंगी आधा चम्मच अमचूर पाउडर, जो बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है। और फिर इसके ऊपर डालें बेसन। लगभग पहले दो तीन चम्मच बेसन डालें और अगर आपको ये लगता है कि बेसन थोड़ा कम है तो फिर हम और ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से आपको ये बेसन डाल लेना है और फिर इसके ऊपर पानी भी हम इसी तरह से स्प्रिंकल करते हुए डालेंगे। देखिए इस तरह से। और फिर हम हाथों से भिंडी को अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि उनके ऊपर अच्छे से सारा मसाला लग जाए। अभी देखिए, ये भिंडी के ऊपर मसाला तो लग गया है, पर मुझे लग रहा है कि अभी थोड़ा सा बेसन हमें और यूज़ करना चाहिए, क्योंकि अभी भिंडी अच्छे से बेसन से कवर नहीं हुई है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा बेसन और ऐड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से थोड़ा सा बेसन आप ज़रूरत के हिसाब से और ऐड कर सकते हैं। और फिर से थोड़ा सा पानी डालिए इस तरह से, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस हल्का सा स्प्रिंकल करना है पानी को और इसे मिक्स करना है। ये देखिए, अच्छे से भिंडी हमारी मसाले में कोट हो गई है, बढ़िया लग रही है ये। और बस अब हमें रखना है गैस पर पैन। पैन रखें, वन टेबल स्पून डालें इसमें ऑयल। ये देखिए इस तरह से। और जब ये ऑयल गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर हम डालेंगे वन स्पून जीरा।
जीरे को हमें थोड़ा सा ब्राउन कलर में करना है। जब ये ब्राउन हो जाएगा तो हम यहाँ पर डालेंगे स्लाइस अनियन। भिंडियाँ भी हमने थोड़ी लंबी कट की है, इसलिए हमने अनियन को भी थोड़ा लंबा लंबा ही कट किया है। ये देखिए इस तरह से आप इसमें अनियन डाल दें और इसको ट्रांसपेरेंट होने तक भूनें। यहाँ पे आप आधा चम्मच डालें Grated Ginger और आधा चम्मच ही डालें ये कटी हुई हरी मिर्ची। इसके बाद जो हमने भिंडियाँ मसाले में अच्छे से कोट करके रखी हुई हैं उनको हम इसके अंदर डालेंगे। जिंजर और ग्रीन चिलीज डालने के बाद भी आप इसे एक मिनट के लिए भूनें और जब ये अच्छे से भुन जाए उसके बाद डालेंगे हमने जो ये कोट करके रखी हुई हैं भिंडियाँ, वो हम इस पैन में डाल देंगे। और पैन में डालने के बाद लगभग एक से दो मिनट इसे हमें हाई फ्लेम पर भूनना है। एक से दो मिनट हाई फ्लेम पर इसे भूनने के बाद हम इसको पाँच से दस मिनट के लिए पकाएंगे ढककर। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे लिड और पाँच से दस मिनट के लिए इसको हम ढककर पकाएंगे, जिससे कि ये भिंडी अच्छे से गल जाए। लेकिन आपको बीच में इसको चेक करते रहना है, लगभग दो से तीन बार आप इसको चेक करिए कहीं भिंडी जल ना जाए। ये देखिए पाँच से दस मिनट हो गए हैं और भिंडी काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में। आप एक भिंडी को उठा के चेक भी कर सकते हैं कि ये अच्छे से गल गई है कि नहीं गली है। ये देखिए यहाँ मैं चेक कर रही हूँ, ये देखिए भिंडी अच्छे से गल चुकी है। जब ये आपकी भिंडी गल जाएंगी तो हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो चम्मच लेमन जूस। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है भिंडी के अंदर। इसे आप फिर से अच्छे से मिक्स करें और इसे फिर से हमें हाई फ्लेम पर वन टू टू मिनट्स के लिए भूनना है अच्छे से।
जब आप इसे भूनेंगे हाई फ्लेम पर तो ये भिंडियाँ काफ़ी क्रिस्पी हो जाएंगी और काफ़ी बढ़िया बनेगी। इसका टेस्ट तो बहुत ही बढ़िया होगा। और अगर आपको ये भिंडियाँ सुबह बनानी है, रात को आप भिंडी कट करके और उसे एयर टाइट बॉक्स में बंद करके फ्रिज के अंदर रख सकते हैं। सुबह आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। और ये भिंडी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है।
तो देखिए, हमने अपनी crispy bhindy एकदम रेडी कर ली है और हमारा Moong dal Cheela भी एकदम यमी बना है। ये आपके बच्चों को तो ज़रूर पसंद आएगा और आपकी फैमिली में भी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और आपको अगर ये रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो इस चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, क्योंकि शेयर करने से आप ये वीडियो उनके पास भी पहुंचेगी जिनको इसकी ज़रूरत है, जिनके पास भी बच्चे हैं, स्कूल जाते हैं, तो उन लोगों के लिए भी बहुत ही यूज़फुल होगा। तो इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें इस वीडियो को, तभी आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और खूब सारा सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में टू इंटरेस्टिंग नई रेसिपीज़ के साथ। बाय।